नमस्कार दोस्तों! पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. आज हम आपको सुनाएंगे एक राजा और उसकी साथ रानियों की कहानी. बहुत समय पहले एक राजा था. उस राजा की छे रानिया थी. राजा का राज्य बहुत दूर दूर तक फैला हुआ था. राज्य बहुत ही दयालू और धार्मिक प्रवृती वाला था. वो हमेशा अपनी प्रजा की भलाई के लिए काम करता था. वो राज्य की प्रजा को अ राजा के राज्य में प्रजा को किसी प्रकार कोई भी दुख नहीं था। पाते और दान धर्म करते। लेकिन फिर भी राणिया मा नहीं बन पाई। प्रजा के राजा के यहां कम से कम एक पुत्र तो जरूर पैदा हो जाए जो उनके राज्य का आने वाला राजा बने। इसके लिए उनकी प्रजा भी देवी देवताओं की आराधना करती थी। देवी देवताओं से मनोतियां मांगती थी। राजा ने बहुत प्रयास किये। कुछ भी नहीं छोड़ा। वो पीर फकीर, साधू सन्यासी सबकी सेवा करते थे। परन्तु अभी तक किसी का भी दिया हुआ आशिरवाद राजा को नहीं फला था। एक दिन की बात है, राजा जंगल में शिकार करने के लिए निकले। शिकार करते समय वो एक हिरन का पीछा करते करते, जंगल में काफी दूर निकल गये। हिरन तो उन्हें मिल नहीं पाया। वो हिरन ना जाने कहां छुप गया था। राजा काफी देर तक हिरन को जंगल में इधर उधर ढूंडते रहे, लेकिन वो हिरन उन्हें कहीं नहीं मिला। काफी देर तक इस प्रकार घूमते घूमते राजा को प्यास लग गई थी। राजा अपने रास्ते से भी भटक चुके थे, फिर भी वो घोडा लेकर आगे बढ़े जा रहे थे, चारों दिशाओं में घंगोर जंगल ही जंगल था, अच्छा न, उन्हें कहीं से कलकल की आवाद सुनाई पड़ी, राजा ने सोचा की लगता है, शायद इधर कोई जहरन है, जहरने की आवाद सुनते सुनते, राजा उसी आवाद की दिशा में चलने लगे, कुछ दूर आगे जाने के बाद, राजा को वो जहरना दिखाई दे गया, जहरने पर पहुँचकर राजा अपने घोडे से नीचे उतरे, और जैसे ही वो पानी पीने लगे, अचानक उ चौंक कर पीछे मुड कर देखा, सचमुच अपनी प्यास के आगे उन्हें दिखाई नहीं दिया, कि एक लड़की जहरने में नहा रही थी, उन्होंने जल्दी से अपनी आँखें दूसरी तरफ फेर ली और कहा, मुझे बहुत प्यास लगी थी, इसलिए मैं पानी पीने आगया, मुझे एक शमा करी, मैंने आपको नहीं देखा, यदि आप बुरा नहीं माने, तो मैं पानी पीलू, और फिर मैं यहां से चला जाओंगा, वैसे भी मैं रास्ता भटक गया हूँ, आप कौन हैं, और इस घने जंगल में अकेली कैसे हैं? राजा के प्रश्न का उत्तर देते हुए, वो लड़की कहने लगी, मैं यहीं पास के गाव में रहती हूँ, रोज यहां आती हूँ, और इसी जहरने में नहाती हूँ, यह जहरना और नदी जंगल के बीच में है, इसलिए यहां कभी कोई, नहीं आया, मैं तो निश्चिन् मुझे नहीं पता था कि आप यहां आ जाएंगे, आप मेरी तरफ पीट करके पानी पी लीजिए और थोड़ी देर उधर रुख जाएए, थोड़ी देर में मैं आपको रास्ता बता दूंगी, राजा पानी पीकर वहां से कुछ दूर जाकर एक पेड की छाम में उधर की त पास आ गई, राजा के पास आकर वह कहने लगी, आपको और पानी पीना है तो पी लीजिए, राजा ने कहा नहीं नहीं, पानी तो मैंने पी लिया है, अब तु मुझे अपना परिचे दो और मेरी मदद करो, लड़की कहने लगी, मैंने अपने घर ले जाने के लिए कुछ फल तोड रखे हैं, आपको भूख लगी होगी, आप उन्हें खा सकते हैं, क्या आप उन फलों को खाएंगे, अगर खाना चाहोगे तो मैं आपको दे दूँगी, ये कहकर वह लड़की राजा का जवाब सुने बिना ही, टोकरी में बंदे हुए फल निकाल कर जहरने के पा राजा उन फलों को लड़की से ले लेता है, और उस लड़की से पूछता है, क्या तुम नहीं खाओगी, लड़की कहती है नहीं, आप आते थी हैं, आप खाये, फल खाते हुए राजा ने लड़की से कहा कि अभी तक आपने अपने बारे में कुछ नहीं बताया है, मैं त का नाम कोट सी है मेरे परिवार में सिर्फ मेरी मा है हम लोग जंगल से फल और लकडियां ले जाते हैं और उसी को बेच कर अपना गुजारा कर लेते हैं घर के पास थोड़ी सी जमीन है हम लोग उसमें कुछ अनाज और सब्जियां उगा लेते हैं जिससे हमारा खर्चा चल इसके बाद उस लड़की ने कहा कि मैंने तो अपने बारे में आपको सब कुछ बता दिया है। रूपा कहने लगी आप मुझसे क्यूं मिलना चाहते हैं? राजा कहने लगा बस तुम्हें देखकर तुमसे बाते करने की इच्छा होती है। इसके बाद राजा वहां से चल पड़ा और अपनी राजधानी आ गया। लेकिन राजा रूपा पर मोहित हो गया था इसलिए वो बेचैन रहने लगा। उसे बार बार रूपा से मिलने की इच्छा होती। वो समझ नहीं पा रहा था कि छे छे रानियों के रहते उसका दिल रूपा की ओर क्यूं खिचा चला जा रहा है। जब उसके लिए सहन करना कठिन हो गया तब उसने जंगल में घटी ये सारी बातें अपने मंत्री को बताई। मंत्री जी ने कहा महराज यदि आप चाहते हैं तो आप उस लड़की से विवा क्यूं नहीं कर लेते। हो सकता है उनसे ही हमारे राज्य को उत्तराधिकारी मिल जाए। मंत्री का ये सुझाव सुनने के बाद अगले ही दिन राजा अपने मंत्री को साथ लेकर रूपा से मिलने के लिए चल पड़ा। जहरने के पास पहुंचकर उसने रूपा को आवाज दी। रूपा जहरने पर नहीं थी। कई बार आवाज देने के बाद वो वहीं रुख गए। काफी देर इंतजार करने के बाद भी जब उन्हें रूपा दिखाई नहीं दी तो राजा ने मंत्री जी को भी बुलाया और कहा आज रूपा दिखाई नहीं दे रही है। लगता है या तो आज रूपा आई नहीं है, या फिर आकर वापस चली गई है। परंतु उसने कहा था कि वो रोज यहां आती है, तो अब तक आई क्यूं नहीं? मंत्री जी कहने लगे, महराज क्यूं न हम लोग उसके गाव चले? राजा कहने लगे हा लगता है यही ठीक रहेगा। रूपा के गाव में जाने का निश्चय करके दोनों उसके गाव पहुँचे और फिर रूपा का नाम लेकर पता करते हुए उसके घर पहुँच गए। उन्हें देखकर गाव के लोग रूपा का घर दिखाने के लिए उनक राजा ने आवाज लगाई रूपा तुम क्या कर रही हो। बाहर आओ देखो मैं तुमसे मिलने आया हूँ। मैंने जहरने के पास तुम्हारी बहुत प्रतीक्षा की परंतु क्या आज तुम फल लेने नहीं गई थी। आवाज सुनकर रूपा बाहर आई। उसकी आखें आशुओं से भरी हुई थी। राजा ने पूछा रूपा क्या हुआ। तुम क्यूं रो रही हो। अब तक दो अजनबियों को घोडे पर सवार देखकर रिकट थे। हुए ग्रामेणों में से एक ने कहा बाबुजी इसके अपनों में सिर्फ इसकी एक मा ही तो थी और वो भी चल बसी। उसे सर्प ने डस लिया था और अब ये बेचारी अकेली रह गई है। आप ही बताइए कि ऐसे में अब ये बेचारी रोए नहीं तो क्या करें। आप लोग कौन है। मंत्री जी ने राजा का परिच्चे दिया और मंत्री की बात सुनकर पूरे गाउं में ख लोगों को कोई आपत्ती है। मुख्या जी ने कहा कि नहीं हमारी बेटी राजरानी बनेगी। हमारे तो भाग्य खुल गए। ये गाव अब आपकी ससुराल होगी। इससे अधिक हमें और क्या चाहिए। गाव वालों ने जल्दी जल्दी सारी तैयारियां करके राजा औ वापस जाने के लिए तैयार थे। गाव वालों ने रुंदे गले और नम आखों से गाव की बिटिया रूपा को विदा किया। राजलक्ष्मी राजा के साथ अपनी ससुराल राजमहल में आ गई। राजा की नई रानी को देखकर उसकी दूसरी छे रानिया इर्ष्या से जलकर राक हुई जा रही थी। उन्होंने मंद से दुखी होने के बाद भी अपने आपको खुश दिखाते हुए राजलक्ष्मी का स्वागत किया। अब तो राजा का अधिकांच समय राजलक्ष्मी के साथ ही व्यतीत होता था। राजलक्ष्मी भोली भाली और मासूम द वो उन्हें अपनी बड़ी बहनों की तरह सम्मान देती थी। की बहुत ही बड़े महात्मा है। क्यों न एक बार उन्हें राजदर्बार में बुलाकर उनसे इस परेशानी का हल पूछा जाए। महात्मा ने उस समय कुछ भी न कहते हुए महाराज से कुछ दिन के लिए महल में रुखने की आज्या मांगी जिसे राजा ने खुशी खुशी स्विकार कर लिया और अपने सेवकों को आज्या दी की महात्मा जी का रहने का उचित प्रबंध किया जाए। राजा ने अपनी सभी राणियों से भी कहा कि महात्मा जी का पूरा आदर सतकार होना चाहिए। बड़ी राणियों ने महात्मा के फटे पुराने कपड़े देखे तो उन्हें अच्छा नहीं लगा। वे सभी महात्मा के फटे कपड़ों की ओर देखती और किसी न किसी बहाने उनकी सेवा करने से इनकार कर देती। छोटी रानी राजलक्ष्मी महात्मा का पूरा आदर सतकार करती। शायद जंगल में पली बढ़ी होने के कारण उसे इस बात का कोई घमंड नहीं था कि वो इस राज्य की रानी है। उसने मन लगा कर महात्मा की सेवा की। कुछ दिनों बाद महात्मा जाने के लिए तैयार हो गए। जाने से पहले उन्होंने सभी को आशिरवाद दिया। अंत में सबसे छोटी रानी राजलक्ष्मी को अपने पास बुला कर बोले की बेटी तुमने मेरी बहुत सेवा की है। मेरा बहुत ध्यान रखा है। आशिरवाद देकर महात्मा चले गए और सच्मुच कुछ ही दिनों के भीतर छोटी रानी गर्भवती हो गई। कुछ ही दिनों में राजलक्ष्मी ने राजा को शुब समाचार दिया की वो पिता बनने वाले थे। रानी गर्भवती थी। ये समाचार सुनने के बाद राजा की खुशी का पारावार नहीं रहा। अब तो राजा रानी राजलक्ष्मी का और भी ज्यादा ध्यान रखने लगे। राजलक्ष्मी को किसी तरह की कोई तकलीफ ना हो, ये सोचकर उन्होंने राजमहल में सभी दासियों को उनकी इच्छा पूरी करने के निर्देश दे दिये। उन्होंने कुलगुरु को भी ये निर्देश दिया की, वो प्रतिदिन रानी को धार्मेक और प्रेरक कहानिया सुनाएं। इस समाचार से पूरे राज्य में खुशी की लहर दोड़ गई। पूरे राज्य में लोग खुशिया मनाने लगे। चारों तरफ बधायों की धूम मची थी। सभी लोग खुश थे की राज्य को वारिस मिलने वाला है। परंतु बड़ी छे रानिया तो जलकर राख हो गई थी। ये छे की छे रानिया आपस में विचार करने लगी की अब क्या होगा। अब तो वो सब यही सोच रही थी की छोटी रानि तो पहले ही राजा को बहुत प्यारी है। बच्चा होने के बाद तो इसका और अधिक ध्यान रखा जाएगा, यही परेशानी हो जाएगी। उसके बाद हम सभी का तो कोई महत्व ही नहीं रह जाएगा, और यह हमें दासी की तरह समझेंगी। इस तरह से वे आपस में सलाह करके, हमेशा रानी राज लक्ष्मी को परिशान करने का प्रयास करती, परन्तु उनका कोई भी प्रयास सफल नहीं हो पाता था। कभी कुलगुरु के लोग रास्ते में आ जाते तो, कभी प्रजा और कभी दासियां तो कभी स्वयम राजा ही उनके रास्ते की रुकावट बन जाते। इस तरह समय बीत रहा था, और रानी की गर्भावस्था का समय भी लगभग पूरा होने को था। तभी अचानक राज्य की सीमा पर विद्रोहियों ने विद्रोह कर दिया। उनके विद्रोह को दबाने के लिए सेनापती को भेजा गया जो की अपने काम में असफल रहे। तब राज्य की सीमा पर स्वयम राजा को ही जाना पड़ा। राजा ने अपनी बड़ी राणी को छोटी राणी राजलक्ष्मी की उचित देखभाल करने का निर्देश दिया और वैर विद्रोव को दबाने के लिए सेना लेकर महल से निकल पड़े। राजा के जाते ही बड़ी राणीों को सुनहरा अवसर मिल गया था। अब वे छोटी राणी को गलत बाते बतलाती रहती और छोटी राणी से वैसे ही काम करवाती जिससे उनके गर्भ को नुकसान पहुँचे। दिन में एक बार कुलगुरु आते और पाठ करके चले जाते। कुलगुरू छोटी रानी को धैर्य बंधाते और उनसे मधूर बाते करते हुए बच्चे के लिए आवश्चक सावधानिया बतला कर चले जाते। रानी राजलक्ष्मी समझ नहीं पा रही थी कि कुलगुरू और बड़ी रानियों की बाते अलग-अलग क्यूं हैं? आखिर सही कौन है? दोनों की बाते एक दूसरे से बिलकुल विपरीथ हैं. वो सोचती कुलगुरू तो पुरुष है और रानिया तो महिलाएं हैं. महिलाओं की बाते पुरुष कहां समझ पाएंगे? इसलिए जो बड़ी रानिया कहती हैं वही सही है. उसे यही लगता की आखें बंद करके बड़ी रानियों की हर बात मानती रही. एक दिन रानी को प्रसव पीरा शुरू हो गई. उसने बड़ी रानी से कहा की दीदी मुझे बहुत तकलीफ हो रही है. कुछ उपाएं करें. प्रसव कैसे होगा? समय पूरा हो गया था. बड़ी रानी के मन में ब ज्यादा आदर होगा. ये सोचकर बड़ी रानी छट पटा रही थी. लेकिन छोटी रानी को इस प्रकार मदद मांगते देखकर उसके मन में तरह तरह के शड्यंत्र पैदा होने लगे. उसने बहुत मीठे शब्दों में छोटी रानी से कहा, तुम चिंता मत करो, मैं कुछ करती हूँ. मैं दाई को बुलाती हूँ. तब तक तुम ऐसा करो की, देखो वो सामने कोठरी है. तुम उसमें अपना सिर डाल कर खड़ी हो जाओ. इससे तुम्हें आराम मिलेगा और प्रसव आराम से हो जाएगा. तब तक दाई भी आ जाएगी. राजलक्षमी को ऐसा कहक कर बड़ी रानी वहां से चली गई. उसने राजमहल की दाई को बुला भेजा. उसे धेर सारा धन देकर और कुछ समझा कर अपने साथ शामिल कर लिया. इसके बाद दोनों मिलकर इंतजार करने लगी. दूसरी और बड़ी रानी के जाने के बाद, रानी राजलक्षमी कोठ कोठ्री में सिर डालने लगी. कोठ्री ऊची होने के कारण रानी का सिर कोठ्री के अंदर नहीं पहुंच सका. ये देखकर वो सोचने लगी कि अब वो क्या करे? उसने कभी किसी का प्रसव होते हुए देखा नहीं था, इसलिए वो कुछ जानती भी नहीं थी. तभी उसने सामने एक पानी का घड़ा देखा और सोचा कि यहाँ पर यह जो पानी पीने का घड़ा रखा है वो भी तो मिट्टी का ही है मैं इसी में अपना सिर डाल लेती हूँ क्योंकि बड़ी बहनों ने उसे गलत तो कहा नहीं होगा जरूर प्रसव का यही तरीका होता होगा वो घड़े से पानी फेंक कर उसी में अपना सिर डालने लगी उसका सिर घड़े के अंदर भी नहीं जा रहा था वो आखें बंद किये हुए घड़े के उपर सिर रखकर वही पास में बैठ गई और दर्ध के कारण चिलाती रही लेकिन उसे देखने वाला वहां पर कोई नहीं था दूसरी तरफ बड़ी रानी और दूसरी रानियों ने अपनी विश्वास पात्र दाई से कहा कि तुम छोटी रानी के कमरे के बाहर जाकर खड़ी रहो और देखती रहो कि वहां कोई दूसरा जान नहीं पाए दाई कमरे के बाहर खड़ी हो गई छोटी रानी पीरा से कराह रही थी भगवान की कृपा से छोटी रानी ने एक-एक करके साथ बच्चों को जन्म दिया उनमें छे लड़के और एक लड़की का जन्म हुआ बहुत ज्यादा पीरा के कारण रानी बेहोश हो गई और घड़े के पास ही लुढ़क गई ये देखकर दाई ने जल्दी से अपनी बड़ी रानी को बुलाया और सभी बच्चों को उन्हें दिखाया बड़ी रानी के साथ सभी छोटी रानियां भी वहाँ आ चुकी थी वो सभी ये देखकर हैरान थी कि छोटी राणी ने एक साथ साथ बच्चों को जन दिया है और सभी बच्चे बिलकुल स्वस्थ और तंदुरुस्थ हैं उन्होंने उस दाई से कहा कि तुम जल्दी से जाओ और कुछ इट पत्थर के टुकडों को लेकर आओ दाई जल्दी से इट पत्थर के टुकडों को लेकर आगई उसके बाद बड़ी रानी ने दाई से कहा कि तुम यहां से इन सभी बच्चों को ले जाओ और जंगल में ले जाकर इन्हें मार कर जमीन के नीचे दफन कर देना हमने जो तुमसे सोने और चांदी के सिक्के देने का वादा किया है वो बहुत जल्दी ही तुम्हें मिल जाएंगे दाई बहुत खुश हो गई और वो सभी बच्चों को लेकर वहां से चली गई उसके जाने के बाद सभी रानियों ने मिलकर वहां से बच्चों के होने के सारे निशान साफ कर दिये बच्चों के स्थान पर उन्होंने इंट पत्थर के टुकडे वहां रख दिये घड़े को तोड़ कर उसके टुकड़े भी वहाँ पर छोड़ दिये और इसके बाद सभी रानिया अपने कमरे में आ गई थोड़ी देर बाद ही दाई वापस वहाँ उनके पास पहुंच गई बड़ी रानी ने उससे पूछा क्या हुआ? क्या तुमने उन्हें मार कर जमीन में दबा दिया है? दाई के हाँ कहने पर सभी रानिया बहुत खुश हुई और उन्होंने उसी समय उसे इनाम के रूप में बहुत सारे सोने और चांदी के सिक्के देकर विदा किया इस प्रकार अपना सारा काम पूरा करने के बाद सभी रानिया छोटी रानी राजलक्षमी के पास आई और उसके उपर पानी के छीटे मार कर छोटी रानी को होश में लाई होश में आने के बाद रानी बहुत कमजोरी महसूस कर रही थी उसने बड़ी रानियों से पूछा कि मेरे बच्चे कहा है और मुझे लड़का या लड़की क्या हुआ है पास पड़े इंट और पत्थरों की ओर इशारा करते हुए रानी ने कहा कि ये देखो तुमने इन इंट और पत्थरों को जन्म दिया है छोटी रानी राजलक्ष्मी ये सुनकर आश्चर्य चकित थी की ऐसा कैसे हो सकता है कि मैंने इंट और पत्थरों को जन्म दिया है छोटी रानी के पास इंट और पत्थर के टुकडे पड़े हुए थे उसने रोते हुए कहा कि इंट और पत्थर ऐसा कैसे हो सकता है नहीं यह नहीं हो सकता बच्चा तो जरूर हुआ होगा बड़ी रानियों ने कहा तो क्या हमने उसे कहीं छुपा दिया है यही तो है जिसे तुमने जन्म दिया है लो अब तुम इन्हें संभाल कर रखो ऐसा कहकर उन्होंने सारी इट और पत्थर के टुकड़ों को एक थेले में भर दिया अब उन्हें राजा के आने की प्रतीक्षा थी छोटी रानी बहुत ही आश्चर्य चकित और परिशान थी वो समझ नहीं पा रही थी कि ऐसा कैसे हो सकता है जल्दी ही सभी रानियों ने यह बात पूरे महल में फैला दी की छोटी रानी ने बच्चों के बदले इट और पत्थरों को जन्म दिया है कुछ समय बाद राजा भी युद्ध जीत कर अपने नगर को वापस आ गए उनके स्वागत में भव्य तैयारियां की गई परंतु लोगों के चहरे पर वो उमंगवा खुशी नहीं दिख रही थी जिसकी उन्होंने कल्पना की थी उनको बड़ा आश्चर्य हुआ राजा अब राज भवन में आये तो पट्रानी सहित सभी राणियों ने उनका स्वागत किया छोटी राणी का चहरा उदास था परंतु दूसरी राणियां बहुत खुश दिखाई दे रही थी राज महल में ऐसा माहौल देखकर राजा को बहुत आश्चर्य हुआ छोटी राणी का उदास मुख देखकर उन्होंने पूछा राणी राजलक्ष्मी क्या बात है आप दुखी नजर आ रही है इस पर छोटी राणी राजलक्ष्मी के कुछ भी कहने से पहले ही बड़ी राणी ने जवाब दिया कि महराज वो दुखी कैसे नहीं रहे क्या हुआ राणी का प्रसव हुआ या नहीं राजा की बड़ी राणी जो पत्रानी थी उसने जूठे दुख का दिखावा करते हुए कहा महराज हम तो चले गए हमें तो बहुत बड़े धोखे में रखा गया महराज ये राजलक्षमी मासूम चहरे वाली ये तो बहुत ही चलने वाली और धोखे बाज निकली महराज ये हमें गर्भवती होने का धोखा देती रही ये गर्भवती नहीं थी बस दिखावा करती रही और इसने हमें धोखे में रखा गर्ब होने पर कुछ तो होता इन्हें तो इट और पत्थर पैदा हुए हैं वो इट और पत्थर इन्हीं के कमरे में रखे हुए हैं आप जाकर स्वयम देख लीजिए पत्रानी राजा और रानी राजलक्षमी को राजलक्षमी के कक्ष में लेकर गई और उन्हें इंट और पत्थरों के टुकडों को दिखाया राजा इंट और पत्थरों के टुकडों को देखकर आश्चर्य चकित थे उन्होंने कहा ये कैसे हो सकता है मानव गर्ब से ये इंट और पत्थर कैसे पैदा हो सकता है बड़ी रानी पत्रानी कहने लगी महाराज वही तो हम भी कह रही हैं कि इसमें हमारे साथ गर्भवती होने का नाटक किया था हम भी तो उम्मीद लगाए बैठे थे सभी को यह उम्मीद थी कि राज्य का वारिस मिलेगा इसके साथ ही हमें भी तो माता होने का सौभाग्य मिलता परंतु ऐसा कुछ भी नहीं हुआ बड़ी रानी के इस प्रकार कहने पर राजा को उसकी बाते ठीक लगने लगी राजा को भी लगा कि रानी ने सभी को धोखा दिया है अब राजा क्रोध में भरकर रानी राजलक्षमी की ओर पलट गए और पूछा बताईए रानी आपने हमें इतना बड़ा धोखा क्यूं दिया हमें चलने की आपकी हिम्मत कैसे हुई यदि आप ऐसा ना करती तो हम इसे विधी का विधान मानकर संतोश कर लेते की हमारे भाग्य में संतान सुख है ही नहीं लेकिन आपने तो हमें हमारे जीवन की सबसे बड़ी आशा दिखा कर हमारी आशा पर पानी फिर दिया हम तो आपके मासूम चहरे पर मोहित होकर आपको अपनी रानी बना कर लेकर आये थे हमने आपको इतना प्यार, आदर और सम्मान दिया परन्तु आप उस सम्मान के योग्य नहीं है आपने हमें धोखा देने से पहले इस सब के बारे में एक बार भी नहीं सोचा हमें आपसे ऐसी उमीद बिलकुल भी नहीं थी लेकिन आपने जो छल हमसे किया है, उसका दंड तो हम आपको अवश्य देंगे आज से आप हमारी रानी नहीं बलकी महल की नौकरानी होगी जाये हमारे सामने से अभी चली जाये, वरना क्रोध में मैं ना जाने क्या कर बैठ हूँ राजा के ऐसे शब्द सुनकर छोटी रानी बहुत दुखी हुई, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती थी वो उस कक्ष से बाहर चली गई, और एक तरफ बैठ कर रोने लगी इस घटना के बाद तो राज महल में छोटी रानी का जीवन बहुत मुश्किल हो गया बड़ी रानी और बाकी सभी रानिया उसके साथ बहुत बुरा व्यवहार करती महल की नौकरानियों से भी अधिक काम उनसे लिया जाता उनको महल की सफाई के काम में लगा दिया गया रानी दुखी बहुत हो गई और उसके दुख हर गुजर रहे दिन के साथ बढ़ते ही जा रहे थे पर वो सब कुछ सहने के अलावा क्या कर सकती थी उनके पास कोई ऐसा सबूत नहीं था जिससे वो अपनी गर्भावस्था को प्रमानित कर पाती वो जानती थी कि वो सच में गर्भावती थी उन्हें यह आश्चर्य होता था कि उनके बच्चों का क्या हुआ कई बार उनके मन में इच्छा होती कि वो राजमहल को छोड़ कर अपने गाव चली जाए और अपनी पुरानी दिन चर्या आरंप करें अब उसे अपनी पुरानी जिन्दगी की बहुत याद आती परंतु वो ये सोचकर अपना विचार बदल देती कि उसके राणी बनने पर उसके गाव वाले कितने खुश थे वो सोचती अब वो वहाँ जाकर किस मुह से अपने दुर्भाग्य की कथा उन्हें कहे इस तरह समय बीटता रहा और काफी समय के बाद एक दिन जब राजा दर्बार में बैठे राज्यकार्य में व्यस्त थे की तभी एक प्रेरी ने उनके पास आकर सूचना दी प्रेरी ने कहा महाराज मनसुखा गाव के प्रधान जी आपसे मिलना चाहते हैं राजा ने ग्राम प्रधान को बुलाने की आग्या दे दी मनसुखा गाव के ग्राम प्रधान ने आकर राजा को जुक कर पूरे सम्मान के साथ अभिवादन किया और आदेश की प्रतीक्षा में खड़ा हो गया राजा ने कहा ग्राम प्रधान जी कहिए आपकी क्या समस्या है ग्राम प्रधान कहने लगा महाराज आपके शासन में किसी को कोई समस्या हो ही नहीं सकती राज्य में और हमारे गाव में सभी राजी खुशी है आज मैं यहां आपके पास एक आश्चर्य जनक और चमतकारिक धटना के बारे में बताने के लिए आया हूँ जिसके बारे में जानकर हम सब गाव वालों की तरह आप भी बहुत ही हैरान रह जाएंगे महाराज, मुझे लगा कि आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, इसलिए मैं यहां चला आया राजा कहने लगे, प्रधान जी, ऐसी कौन सी चमतकार पूर्ण घटना हुई है, उसके बारे में हमें बताईए प्रधान कहने लगे, महाराज, हमारा गांग जंगल के पास में है वहां बहुत से पेड पौधे हैं, लेकिन पिछले कुछ समय से हम वहां एक स्थान पर एक चमपा के फूल और कई बांस के पौधों को देख रहे हैं ये पौधे अपने आप उगाए हैं, इन पौधों को किसी ने भी नहीं लगाया, शुरू में तो हमें से किसी ने भी उन पर विशेश ध्यान नहीं दिया, परन्तु अब हम उनके बारे में सोचने के लिए मजबूर हो चुके हैं महाराज, उन उचे बांस के पौधों के बीच में चमपा का पौधा ऐसा लगता है, जैसे बांस के पौधों के द्वारा घेरा डाल कर चमपा के पौधे की सुरक्षा की गई हो उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि जैसे वे बांस के पौधे खास्तोर पर उस चम्पा के पौधे की सुरक्षा के लिए ही लगाए हो परंतु महाराज ये भी एक सत्य है कि उन पौधों को हमारे गाउं के किसी भी व्यक्ति ने नहीं लगाया है ये सभी पौधे एक साथ अपने आप ही उगाए है महाराज इससे भी बड़ी आश्चरे की बात ये है कि ये चम्पा का पौधा फूलों से लदा हुआ है परंतु किसी के भी तोने से इसका फूल तूटता नहीं है चम्पा के पौधे से जो फूल नीचे गिरते हैं हम उन्हें उठा लेते हैं वे फूल बहुत ही सुगंधित हैं परंतु महाराज यदि कोई भी व्यक्ति फूल तोड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाता है तो चम्पा के सारे फूल आकाश की तरफ को काफी उचे हो जाते हैं महाराज इतना ही नहीं उनमें से मानव की आवाज भी आती है चम्पा और बांस के सभी पौधे आपस में मानव की आवाज में बाते करते हैं ग्राम प्रधान की ये सभी बाते सुनकर राजा आश्चर्य चकित हो गए। राजा के साथ साथ सभी दरबारी भी हैरान थे। राजा ने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है। पौधे मानव आवाज में कैसे बोल सकते हैं। ठीक है ग्राम प्रधान जी, आप हमें ये बताईए कि वो पौधे बाते करते हुए क्या कहते हैं। ग्राम प्रधान कहने लगे महराज, जब कोई भी व्यक्ति फूल तोडने के लिए चम्पा के पौधे की और हाथ बढ़ाता है तो चम्पा के पौधे से आवाज आती है कि बांस भाईया, ये इस गांग के ग्रामीन फूल तोडने आए हैं। इन्हे फूल देना है या मैं लगू आकाश। इसके बाद उन बांस के पौधों में से आवाज आती है ना बहना लग जा आकाश। इसके बाद चम्पा के डालिया इतनी उची हो जाती हैं कि कोई भी इनसान उन तक नहीं पहुँच पाता। लंबे डंडे से भी चम्पा के फूल तक पहुँचना संभव नहीं होता। परंतु प्रतिदिन सुभा के समय चम्पा के फूल जमीन में बिखरे मिलते हैं जो की बहुत ही सुगंधित होते हैं। महराज, आश्चरे की बात तो ये है कि सभी ग्रामीनों ने फूल तोड़ने की बहुत कोशिश की परंतु आज तक एक भी फूल अपने हाथों से तोड़ नहीं पाए। यहां तक की कितने राहगीरों ने भी और आसपास के कई गामों के ग्रामीनों ने भी बहुत प्रयास किया, परंतु कोई भी व्यक्ति एक भी फूल नहीं तोड़ पाया। सभी असफल रहे महराज। अब तो सभी लोगों ने उस चमपा के पौधे को आकाश चमपा के पौधे के नाम से बुलाना शुरू कर दिया है। राजा ने ग्राम प्रधान की ये सभी बाते सुनने के बाद हैरान होकर मंत्री को आदेश दिया, मंत्री जी आप खुद जाकर देखिये, वो किस प्रकार के पौधे हैं और इसके बारे में हमें पूरी जानकारी दीजिए। मंत्री जी ने कहा, जी महराज, मैं स्वयम जाकर देखता हूँ. मंत्री जी उसी समय ग्राम प्रधान को लेकर दर्बार से बाहर निकल गए. राजा और सारे दर्बारी आश्चर्य में पड़े, ये सब सुन और देख रहे थे. वे समझ नहीं पा रहे थे कि आखर सच्चाई क्या है. मंत्री के वहां से जाने के बाद राजा भी यह सोचकर अपने राज्य कार्य में व्यस्त हो गए कि मंत्री जी गए हैं. वो सब कुछ पता लगा कर आ जाएंगे. राज महल से निकल कर जब मंत्री जी ग्राम प्रधान जी के साथ उन पौधों के पास पहुँचे तो सभी ग्रामीन भी वहां पर इकठा हो गए. सुभा का समय था, मंत्री जी, ग्राम प्रधान और गाव के लोग आकाश चम्पा के पौधे के पास पहुँच चुके थे वहाँ पहुँचते ही चम्पा के फूलों की गंद उनके नाक के नथुनों में प्रवेश कर गई चम्पा की सुगंध से वे सम्मोहिट से हो गए चम्पा के पौधे के पास पहुँच कर मंत्री जी ने देखा की, ग्राम प्रधान के बताय अनुसार वहाँ पर एक चम्पा का पौधा था और कई बांस के पौधे थे चम्पा का पौधा बिल्कुल बीच में था और बांस के पौधे उसे अपनी सुरक्षा के घेरे में लिए हुए खड़े थे चम्पा की डालिया सामान में उचाई पर थी जिसे मंत्री जी आराम से अपने हाथ से पकड़ कर छू सकते थे और फूल भी तोड़ सकते थे चम्पा के फूल मंत्री जी के हाथों की पहुंच की सीमा में थे पौधे के चारों और जमीन पर फूल विखरे पड़े थे मंत्री जी चम्पा के फूल की सुगंद से सम्मोहित होकर चम्पा के पौधे की ओर बढ़े और फूल तोड़ने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया तभी वहाँ पर मौझूद सभी लोगों को चम्पा के पौधे से निकलती हुई एक मानव आवाद सुनाई दी जिसे सुनकर मंत्री जी के आगे बढ़े हाथ जहां के तहां रुप गए वो आश्चर्य चके थो उठे वो देख रहे थे कि यह आवाज चम्पा के पौधे से आवाज आई थी कि ये बांस भाईया हां बहन चम्पा ये किनारे की ओर से बांस में से आई उसके बाद चम्पा के पौधे से आवाज आई हमारे मंत्री जी फूल तो ने आए हैं क्या मैं टूटू या लग जाऊं आकाश आवाद स्पष्ट सुनाई दे रही थी आश्चर्य सभी बांस के पौधों में से एक साथ आवाज आई जो बिल्कुल साफ सुनाई दे रही थी ऐसा लग रहा था जैसे पांच-शे लोग एक साथ बोल रहे हो इन आवाजों को सुनकर मंत्री जी आश्चर्य चकित हो गए ऐसे लग रहा था जैसे उनके हाथों के साथ साथ उनका दिमाग भी सुनना हो गया हो और जब वे इन आवाजों को सुन रहे थे जो कह रहे थे ना बहन चमपा लग जा आकाश ये वही मंत्री जी हैं जिन पर हमारी मां की जिम्मेदारी थी लेकिन इन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की इसलिए इनके सामने जुकना नहीं एक भी फूल का स्पर्श इन्हें नहीं करने देना इसलिए बहन चमपा लग जा आकाश और आश्चर्य चमपा की सभी डालियां इतनी उची हो गई कि अब मंत्री जी किसी भी तरह से उसके एक भी फूल को नहीं चू सकते थे मंत्री जी ने चमपा के फूल तोडने का बहुत प्रयास किया लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद भी वो एक फूल भी नहीं तोड सके बांस के पौधों में से अब जो आवाज आ रही थी, वो मंत्री जी से कह रही थी कि जाए मंत्री जी अपने राजकारे का संचालन कीजिए आप किसी इंसान की जिम्मेदारी लेने की योग्य नहीं है मंत्री जी आप अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह से निभाते नहीं हैं आपने एक बार भी ये देखने की कोशिश नहीं की कि हमारी महारानी राजलक्ष्मी गर्भ अवस्था के अंतिम समय में कैसे रही और उनका प्रसव कैसे होगा ऐसे कछिन समय में उन्हें क्या क्या समस्या हो सकती है इसलिए अब आप यहां से जाएए हमारी द्रिष्टी में आपने अपराद किया है उनकी बात सुनकर मंत्री जी आश्चर्य चकित थे एक और तो उन्हें इस बात का आश्चर्य हो रहा था कि ये पौधे मनुष्य की आवाज में बात कैसे कर रहे है वहीं दूसरी और वह ये सोचकर भी हैरान थे कि वह सच्मुच रानी राजलक्ष्मी को दिन में केवल एक बार देख कर आ जाते थे ये बात सच तो थी लेकिन उन्हें ये समझ नहीं आ रहा था कि ये बात इन पौधों को कैसे पता चली और वे आत्मगलानी से भरूठे क्योंकि उन्हें गर्भावस्था के अंतिम समय में रानी की देखभाल तथा प्रसव अपनी निग्रानी में करवाना चाहिए था अब उन्हें ये महसूस हो रहा था कि सही में उन्होंने अपनी जिम्मेदारी सही धंक से पूरी नहीं की अब वो ये सोचने पर मजबूर हो गए कि क्या रानी राजलक्षमी के साथ कुछ बड़ा शड्यंत्र हुआ है क्या कुछ ऐसा है जो वे नहीं जानते हैं आखर ऐसी क्या बात है उन्होंने पौधों से पूछा कि आप ही हमें बताईए हमसे क्या गलती हुई है और हमारे द्वारा हुई उस गलती का क्या प्रायश्चित हो सकता है जिससे हमारी भूल सुधारी जा सके परंतु उसके बाद उन पौधों में से कोई आवाज नहीं आई मंत्री जी पौधों से बात करने का बार बार प्रयास करते रहे उन्होंने पौधों से कई प्रकार के प्रश्न पूछे लिकिन उन्हें पौधों की तरफ से कोई उत्तर नहीं मिला और नहीं अब पौधों की तरफ से कोई भी आवाज आई लिकिन चमपा की डालिया अभी भी उँचाई पर थी इसलिए मंत्री जी बहुत परिशान थे मंत्री जी को उनके प्रश्णों के उत्तर नहीं मिले थे निराश होकर मंत्री जी वहां से वापस जाने लगे वहां से लोटने से पहले उन्होंने गांव वालों से कहा मैं इस बात को महाराज से अवश्य कहूंगा और मुझे पूरा विश्वास है कि मेरी बात सुनने के बाद महाराज इस रहस्य का पता करने के लिए यहां अवश्य आएंगे इसके बाद मंत्री जी वहां से अपनी राजधानी वापस आ गए राज महल वापस आकर उन्होंने महाराज को सारी बातें बताई और कहा कि महराज मुझे लगता है कि राज महल में कुछ शड्यंत्र तो अवश्य हुआ है अब मुझे तो अपने उपर गलानी हो रही है मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं राज रानी की देखभाल पूरी तरह से नहीं कर पाया आज मुझे उन पौधों की बात सुनकर ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसा हुआ है जो हम लोग नहीं जानते इस बारे में मैंने अपनी तरफ से जानने की पूरी कोशिश की लेकिन उन्होंने मुझे कुछ नहीं बताया इसलिए महराज मेरा आपसे अनुरोध है कि आप एक बार अवश्य वहाँ चले और स्वयम देखें हो सकता है वो आकाश चमपा आपको सारी बात बता दे मंत्री की पूरी बात ध्यान पूर्वक सुनकर राजा ने कहा ठीक है हम स्वयम चलेंगे और अपने साथ अपनी रानियों को भी लेकर चलेंगे हम सारे लोग वहाँ चल कर देखेंगे मंत्री जी समझ नहीं पा रहे थे कि अब वो क्या करें उन्होंने फिर से कोशिश करते हुए महराज से कहा कि महराज यदि आप उनकी सूरत नहीं देखना चाहते तो ना देखें लेकिन उन्हें अपने साथ अवश्य लेकर चलें क्योंकि महराज मुझे लगता है राज महल में कुछ शड्यंतर हुआ है और उसका पता हमें नहीं चल पाया है महराज मुझे दुख है कि आनजाने में मैं भी इस शड्यंतर में शामिल हो गया हूँ इसलिए तो चमपा और बांस ने मुझे जिम्मेदारी नहीं निभाने वाला इनसान कहा इसलिए महराज आप मेरी इतनी सलाह मान कर मुझे पर उपकार कीजिए हो सकता है इससे मुझे अपनी भूद सुधारने का अवसर मिले और मेरे किसी अंजाने पाप का प्रायश्चित हो जाए मंत्री की भावनाओं को समझते हुए महराज ने कहा की ठीक है मंत्री जी अगर आप उन्हें साथ ले जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं लेकिन इतना ध्यान रहे की वह मेरी नजरों के सामने ना आने पाए इस प्रकार राजा और मंत्री के बीच आकाश चम्पा के पास जाने का दिन और समय तै हो गया राजा और मंत्री के वहां जाने की तयारी होने लगी निश्चित दिन पर और नियत समय पर राजा अपनी रानियों के साथ आकाश चम्पा का रहसे जानने के लिए निकल पड़े आगे आगे रत में स्वयम राजा उनकी पत्रानी तथा पीछे पांच रानियों की पाल की थी उनके कई प्रमुक सभा सदस्य भी उनके साथ जा रहे थे राजा के आदेशानसार छोटी रानी राजलक्षमी को दासियों के साथ जाना था परंतु मंत्री जी ने उनके जाने की व्यवस्था अपने परिवार के साथ की थी और पूरे सम्मान सहित एक पाल की में अपने परिजनों के साथ उनकी यात्रा सुनिश्चित की मंत्री जी को कहीं न कहीं अब भी अपने आप पर गलानी आ रही थी की उन्होंने गर्भ अवस्था में रानी की पूरी तरह से देखभाल नहीं की थी और उन्होंने रानी के प्रसव की सही व्यवस्था नहीं की थी उन्हें पूर्ण विश्वास हो गया था कि रानी ने राजा को धोखा नहीं दिया है उनके साथ चल हुआ है प्रसव तो अवश्य हुआ है लेकिन इसके साथ ही छोटी रानी राजलक्ष्मी राजमहल में किसी गहरे शड्यंत्र की शिकार हुई है राजा का काफिला गाव की तरफ चल दिया और गाव के पास आकर रुका वन के बाहर गाव की सीमा पर पड़ाव डाला गया गाव के ग्रामेन राजपरिवार के स्वागत में जुट गए अगले दिन प्रातहकाल ये काफिला आकाश चमपा के पास पहुँचा और सभी लोग उनके चारों और घेरा डाल कर बैच गए आज भी आकाश चमपा के फूल जमीन पर बिखरे हुए थे और उनमें से निकल रही मनमुहक सुगंधित हवा पूरे वातावरण को सुगंधित कर रही थी चमपा की सुगंध से वहां उपस्थित सारे लोग उल्लासित थे अब राजा भी आकाश चमपा के रहस्य को जानने के लिए बेताब थे सभी छे राणियां राजा के पास बैठी थी परन्तु सिर्फ छोटी राणी राजलक्ष्मी उनके पास न बैठ कर मंत्री जी की पत्नी के साथ बैठी थी तभी पत्राणी ने महराज से कहा महराज यदि आपकी आग्या हो तो मैं कुछ फूल लेलू राजा ने कहा हां राणी साहिबा क्यों नहीं आप अवश्य फूल तोड़िये तभी दूसरी राणी ने कहा महराज मेरी भी फूल तोड़ने की बहुत इच्छा हो रही है इनकी सुगंध इतनी अच्छी है कि मैं अपने आपको रोक नहीं पा रही हूँ आप आदेश दे तो मैं भी कुछ फूल लेलू तभी तीसरी राणी भी अनुरोध करने लगी राजा देख रहे थे कि सभी राणिया फूल चुनने के लिए बहुत उत्साहित हैं इसलिए उन्होंने सभी को आग्या दे दी लेकिन राजा ने पहले छटे नंबर की राणी को फूल चुनने के लिए निर्देश दिया उन्होंने पत्रानी से कहा कि यह आप सबसे छोटी है इसलिए सबसे पहले उन्हें फूल चुनने का अवसर दीजिए महाराज की बात मानते हुए बड़ी राणी ने कहा ठीक है छटे नंबर की राणी पहले तुम फूल ले लो राणी फूलों के पास गई और उसने चमपा के फूलों को तोड़ने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया तभी चमपा के फूल से आवाज आई राणी आप रुखिये आप हमारी आग्या के बिना इस तरह हमारे फूल नहीं तोड़ सकती आवाज को सुनते ही राणी के हाथ जहां थे वहीं रुख गए आसपास बैठे सभी लोग भी इस आवाज को सुनकर दंग रह गए तभी चमपा के पौधे से आवाज आई चमपा के पौधे ने बांस के पौधे से पूछा की बांस भईया हमारी सौतेली छोटी मा हमारे फूल तोड़ने आई है मैं टूटू या लगू आकाश बांस के पौधे में से आवाज आई बहन चमपा लग जा आकाश, ये तो तुम्हें चूने योग्य भी नहीं है। क्या तुम्हें याद नहीं कि इन्होंने हमारी मा के साथ कैसा अत्याचार किया है। इसलिए बहन इनके बारे में मत सोच और लग जा आकाश। इसके साथ ही चंपा की डालियां ऊपर उठने लगी और आकाश को छूने लगी। निराश होकर महाराणी वापस आकर अपने स्थान पर बैट गई। इसी प्रकार से पांचवी, चौती, तीसरी और फिर दूसरी राणी भी हार मानकर अपने स्थान पर बैट गई। इसके बाद आई सबसे बड़ी रानी, उन्होंने अपने हाथ पौधे की ओर बढ़ाए, परंतु पहले ही कहा, सभी सुने, मैं इस राज्य की महारानी और महाराजा की पट्रानी हूँ. इस राज्य में जो कुछ भी है, उन सबका उप्योग सबसे पहले या तो मैं करती हूँ या वे मेरी अनुमती से किसी और को प्राप्त होता है. इसलिए चमपा अपनी डाली को नीचे जुका और मुझे फूल तोड लेने दे. इस बार चमपा की डालीों से आवाज आई, भाईया बांस, हमारी सौतेली मां हमें फूल देने के लिए चेतावनी के साथ धमका रही ह हमें अपना आदेश मानने के लिए कह रही है. तुम क्या कहते हो? हमें इनका आदेश मानना चाहिए या नहीं? बांस बोला ना बहना, तुम्हें आदेश देने का इनके पास कोई अधिकार नहीं है. ये पत्रानी है राजा की और अपने राज्ये की. और हम इनके राज्ये से तो सारा काम हुआ है, इन्होंने ही तो हमारी मां को सबसे ज्यादा दुख दिया है, और इन्होंने ही हमें वन में भेज कर हमारी मृत्यू का रास्ता तयार किया था, ये तो महारानी बनने के लायक भी नहीं है, रानी और महारानी राज्य की जनता की मां होती है, इसलिए प तो हमारी सनहारक हैं, हमें मारने वाली हैं। इन रानियों के हाथों में तुम अपने सुगंधित फूलों को कैसे दे सकती हो। इसलिए बेहन, तुम जुकना मत। तुम आकाश में ही रहो। तुम्हें इनका स्पर्श भी नहीं होने देना चाहिए। सभी के सामने ये सभी बाते सुनकर बड़ी रानी का सर लज्जा से जुग गया। राज्ज के सभी सभासदों, राज्ज की जनता और ग्रामीनों के समक्ष उनका इतना अपमान हुआ, जो उन्हें बिलकुल भी अच्छा नहीं लगा। परन्तो वे इस पौधे को कोई दंड भी तो नहीं दे सकती थी। उसकी इच्छा तो ये हो रही थी कि बान्स और चमपा के पौधे के टुकडे टुकडे करवा दें। लेकिन वो मजबूर थी, इसलिए चुपचा पाकर अपने स्थान पर बैठ गई। अब चमपा की डालियां वापस पहले की तरह पहले वाली अवस्था में सामान्य उँचाई पर आ गई। अब राजा खुद उठे और फूल तोड़ने के लिए आगे बढ़े। जब उन्होंने चमपा के पौधे के पास जाकर फूल तोड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाए। तभी चमपा के पौधे से आवाज आई, नाना महाराज। आप ये भूल कभी मत कीजिएगा। आपको फूल तोड़ने से रोकने के लिए मैं अपने भाया से अनुमती नहीं लूँगी। यदि भाया अनुमती दे भी देंगे, तो भी मैं आपके हाथों में नहीं आउंगी। इसलिए आप अपने हाथ पीछे ही रखिए। फूल तोड़ने का विचार त्याग दीजिए। राजा आश्चर्य चकित होकर सोचने लगे, आखर ऐसा क्या हुआ कि उनको रोकने के लिए चमपा अपने भायों से भी अनुमती नहीं लेगी और बिना अनुमती के ही रोक देगी। उन्होंने पूछा, मैं इस देश का राजा हूँ। तुम मुझे ये बताओ कि, जब मैंने कभी भी किसी के साथ अन्याय नहीं किया, मैं अपनी प्रजा को अपनी संतान मानता हूँ, और संतान की तरह उनकी देखभाल भी करता हूँ। मैंने कभी किसी पशु पक्षी को भी तकलीफ देने की नहीं सोची। फिर तुम ऐसा क्यूं कह रही हो। इस बार चंपा के पौधे से आवाज आई की, आप अपनी पूरी प्रजा को संतान मानते हैं, परंतु आप उसी पर विश्वास करते हैं, जो दूसरे आप से कहते है आप स्वयम कभी भी सच्चाई जानने की कोशिश नहीं करते। आपने प्रजा को संतान माना, लेकिन आपने आपकी अपनी संतान की खोज खबर करने की कभी भी कोशिश नहीं की। अपनी गर्भवती पत्नी की सुरक्षा नहीं कर पाएं। आपने एक सची नारी का विश्वास नहीं किया और उन्हें धोखे बाज कहकर नौकरानी बना दिया। इस प्रकार हमारी मृत्यू के सहंत्र में आप भी शामिल हो गए महाराज। जब आप अपनी पत्नी को ही सुरक रक्षा दे पाएंगे। राजा ने पूछा तो क्या अब आपके फूलों को कोई नहीं तोड़ पाएगा। चंपा के पौधे ने कहा ये जानने का अधिकार आपको नहीं है। इसलिए आप वापस जाएं और अपने राज्य का संचालन करें। युद्ध लड़े। आपक राजा के पास कहने के लिए अब कोई शब्द नहीं थे इसलिए वा अपने स्थान पर आकर चुपचाप बैठ गए। अब मंत्री जी ने राजा से कहा महराज अब आप यदि आदेश दे तो हम छोटी रानी राजलक्षमी को एक बार फूल तोड़ने के लिए पौधे के पास भेज दें। राजा कुछ उत्तर देते उससे पहले ही पत्रानी बोल उठी। पत्रानी ने कहा मंत्री जी जो फूल महराज के हाथों भी नहीं तूटे वह इस धोखेबाज के हाथों कैसे तूटेंगे। मंत्री जी ने प्रश्णवाचक द्रिष्टी से महराज की ओर देखा। चंपा के पौधे से अब तक की हुई इतनी बातों से राजा के मन में भी शंका पैदा होने लगी थी। उनके मन में भी कहीं न कहीं यह विचार आने लगा था कि कहीं रानी राजलक्षमी के साथ सच मे कोई शद्यंतर तो नहीं हुआ था॥। उन्होंने अपनी शंका दूर करने का निर्णय लिया और पिर उन्होंने इसके लिए मन्त्री जी को अनुमती दे दी। राजा ने मन्त्री को अनुमती देते हुए कहा, ठीक है मन्त्री जी आप रानी राजलक्षमी को चंपा के ये देखकर वह कहती हैं मंत्री जी मेरे हाथ वहां इतनी उचाई पर कैसे पहुँचेंगे? मंत्री जी ने कहा रानी जी आप एक बार वहां पर जाकर तो देखिए आपसे पहले इतने लोगों ने कोशिश की है इतने लोग फूल को नहीं तोड़ पाए अभी अभी आपने द दीजिएगा लेकिन आप चलिए तो सही जब मंत्री जी ने रानी को इस प्रकार समझाया तो रानी हिंमत करके चलती हुई चमपा के पौधे के पास आई और उसने अपने हाथ बढ़ा कर अपने पास से जाते हुए चमपा के पौधे के तने को छुआ और उसे बहुत प्या प्राफ़ेश देखी, अब मैं क्या करूँ? मेरी तो इच्छा हो रही है मैं अपनी मा के चरणों में अपने सारे फूल समर्पित कर दूँ इस पर सभी बांज के पौधों से एक साथ आवाज आई हाँ बेहन चमपा बिलकुल सही है तुम्हारा दिल जो कह रहा है वही करो मा के चरणों में तो स्वर्ग है मा के चरणों का स्पर्ष कर लूँ इस आवाज के साथ ही सभी ने बड़ी है रानी से देखा की सारी डालियां जुक कर रानी के चरणों को छुकर रानी राजलक्ष्मी के चारों और फैल गई उसके उपर चमपा के फूलों की वर्षा हो रही थी रानी राजलक्षमी के सिर से पाउं तक चमपा के पुश भरे हुए थे और रानी आंसु बहाते हुए चमपा की डालियों को अपने हाथों से पकड़े सहलाती जा रही थी रानी राजलक्ष्मी की आँखों से आशू बहने लगे ये देखकर सभी राज्य कर्मचारी, सभासद और ग्रामेन भावुक हो गए सबकी आँखों से आशू बहने लगे राजा ने उठकर उन पौधों से पूछा तुम ये बताओ कि तुम कौन हो? तुम देव हो, किन्न हो या किसी अन्य लोग के प्राणी हो? तुमने किसी को भी अपने फूलों को छूने भी नहीं दिया परन्तु अब छोटी रानी की बाहों में बंद कर उनके उपर पुष्प वर्शा कर रही हो इसका क्या मतलब है? इसके पीछे क्या कारण है? मुझे बताओ मैं इसके बारे में विस्तार से जानना चाहता हूँ इस बार चम्पा ने कहा, राजन मैं और ये छे बांस आपकी और छोटी रानी की ही संतान है हम साथ भाई बहनों का जन्म एक साथ हुआ था मुझसे बड़ी छे भाई और मैं सबसे छोटी बहन थी हमारे जन्म के समय हमारी मा प्रसव के समय बहुत अधिक पीरा में थी हमारी मा ने आपकी पत्रानी और इस राज्य की महारानी से अपनी सहायता करने के लिए निवेदन किया तो पत्रानी ने हमारी मां को कोठी में मुह डाल कर खड़ी हो जाने के लिए कहा था। वो कोठी बहुत उची थी। उची होने के कारण मेरी मा ने जो पानी पीने का घड़ा था, उसमें अपना सिर डालने की कोशिश की, लेकिन उस घड़े का मुह भी छोटा होने के कारण उनका सिर तो अंदर नहीं गया, परंतु वे घड़े के उपर सिर रखकर दर्ग से कराहती रही. उनकी परिशानी को देखने के बाद भी उनकी सहायता किसी नहीं की इश्वर की कृपा से हम साथ भाई बहन का जन्म उसी अवस्था में हो गया महरानी ने तो सोचा था हमारी माँ अपने सिर को कोठी में रखेगी और उन्चाई से हमारा जन्म होगा और उन्चाई से गिरने के कारण हम बच्चों की मृत्यू हो जाएगी परंतु ऐसा नहीं हो सका और हम सब जीवित रहे परंतु मा उस अवस्था में दर्द से बिहोश होकर भूमी पर गिर पड़ी थी तब महरानी ने एक दाई को बुलाया महरानी ने उस दाई को पैसों का लालच देकर हमें मारकर जंगल में जमीन में दबाने के लिए कहा दाई को भेजने के बाद कुछ इट पत्थर के टुकडों को वहां हमारी मा के पास रख दिया जिससे हमारी मा को कभी पता नहीं चला की हम लोगों ने जन्म लिया था। वो कभी भी समझ नहीं पाई की उनके बच्चे आखर गए तो कहां गए। आपने भी दूसरों की बातों पर विश्वास करते हुए उन्हें धोखे बाज कहा। इसके बाद राजा ने उनसे पूछा की जब दाई ने तुम लोगों को मार कर जमीन में दबा दिया था तो फिर तुम लोग पौधे कैसे बन गए। इस पर चमपा कहने लगी महराज इश्वर की लीला बड़ी विचित्र है। जब दाई हमें लेकर आई तो अचानक जोरों की आंधी आ गई। वे दाई हमें मार कर राजमहल के बगीचे में ही दबाना चाहती थी, परन्तु राजमहल के बगीचे में उसे ऐसा करते हुए कोई देख न ले। इसी डर की वजह से वो हमें लेकर इस वन में चली आई यहां आने पर जब वो कुदाल से मिट्टी खोद रही थी तभी आकाश मार्ग से परियों की रानी अपनी सक्षियों के साथ वन भ्रमन के लिए आ रही थी जब उनकी द्रिष्टी हम पर पड़ी तो उन्होंने हमें उठा लिया और उनकी शक्तियों के असर से बहुत जोर की आंधी चल पड़ी दाई हमें खोजती रह गई हमारे नहीं मिलने पर उसने सोचा शायद हम भयंकर आंधी में कहीं ओड़ गए हैं इसलिए महल में जाकर उसने महरानी से जूट बोल दिया कि उसने हमें मारकर जमीन के अंदर दबा दिया है क्योंकि उसे डर था कि सच्चाई जानकर महरानी उसे मरवा देंगी दाई के वहां से जाने के बाद परियों की रानी ने मेरे छे भाईयों को बांस में बदल दिया और मुझे चमपा के फूल का पौधा बना दिया उनकी क्रिपा से हमें सभी बाते याद हैं और हम सभी को पहचान कर उनके अनुसार अपना व्यवहार कर पा रही हैं और मानव की आवाज में बोल पा रही हैं राजा कहने लगा तो क्या तुम लोग अपने असली रूप में नहीं आ सकते चमपा कहने लगी महाराज हम अपने असली रूप में आ सकते हैं अगर हमारी मा सभी बांच से एक-एक पत्ती और मेरे पौधे से एक पत्ती लें फिर इन सभी साथ पत्तियों को गोलाई में रखकर परियों की रानी का नाम लेकर प्रार्थना करेंगी और कहेंगी हे परी रानी मेरे बच्चे मुझे वापस कर दो तो हम सभी पुने अपने असली रूप में आ जाएंगे उसके बाद सुनते ही रानी राजलक्ष्मी ने बांच और चमपा के पौधों से एक-एक पत्ती ली और उन्हें गोलाई में सजाया और स्वयम उनके समक्ष बैठ गई और हाथ जोड़कर पूरी श्रद्धा के साथ बोली हे परी रानी मैं पूरी जिन्दगी आपकी सेवा करूंगी आपकी पूजा करूंगी फिर भी आपके उपकार का मैं प्रतिकार नहीं कर पाऊंगी आपने मेरे उपर इतना बड़ा उपकार किया है आपने इतने दिन मेरे बच्चों को संभाल कर रखा अब कृपिया इन्हें मेरे आचल में डाल दो मा परी रानी मुझे मेरे बच्चों से मिला दो आश्चर्य पलभर में देखा गया बांस के पौधे और चमपा का पौधा विलीन हो गया वहाँ पर लगभग 5-6 वर्ष के उम्र के 6 बालक और एक बाली का उपस्थित दिखे रानी और राजा ने आगे बढ़कर सभी बच्चों को अपनी बाहों में समेट लिया रानी राजलक्ष्मी की तो हिचकियां ही बंधी हुई थी वो तो रोए जा रही थी राजा भी बच्चों को अपने सीने से लगाए अपनी आँखों से अश्रू वर्षा किये जा रहे थे गांव की जनता सभासद सभी रानियां बिलकुल मौन होकर ये द्रिश्य देख रहे थे कुछ देर के बाद जब राजा होश में आये तब उन्होंने वही पर अपना दर्बार लगा दिया और गांव दर्बार में पहला राज्य आदेश दिया कि सभी छे रानियां रानी बनने के योग्य नहीं है इसलिए आज से और अभी से मैं इनका परित्याग करता हूँ छोटी रानी राजलक्षमी को इतने दिन जो कष्ट सहन करने पड़े उसके लिए मैं उनसे क्षमा मांगता हूँ और उन्हें अपनी पत्रानी बनाता हूँ शेश सभी छे रानियों को राजकुमारों और राजकुमारी की हत्या के शद्यंत्र रचने के लिए दोशी मानते हुए उन्हें मृत्यू दंड दिया जाता है महराज ने अपने महमंत्री से कहा मंत्री जी मेरे आदेश का तुरंत पालन किया जाए रानी राजलक्ष्मी जो अब तक अपने बच्चों को अपनी बाहों में समेटे अपने सीने से लगाए बैठी आंसू बहा रही थी उसने अचानक से अपना सिर उठाया और कहा महराज, आज मेरे लिए प्रसनता का बहुत बड़ा दिन है क्योंकि आज मेरे बच्चे मुझे वापस मिल गए आज के इस प्रसनता भरे दिन में मैं किसी के लिए काली मां का दिन नहीं लाना चाहती इसलिए आपसे मेरा एक अनुरोध है आप मेरा यह अनुरोध स्विकार कर लीजिये की बड़ी रानियों को मृत्यू दंड ना दे अन्यथा इनका दोश हमारे बच्चों, हमारे राज्य और राज्य की जनता पर हमेशा के लिए ग्रहन की तरह चाया रहेगा इसलिए महराज इन सब को क्षमा कर दीजिये राजा ने कहा, रानी, आपका दिल बहुत विशाल है इसमें सब के लिए एक शमा है परन्तु राजकार्य में एक शमा करने से दोशी दूसरी बड़ी परिशानी खड़ी करते हैं इसलिए इन्हें क्षमादान तो नहीं दिया जा सकता परन्तु आपके अनुरोध पर इनका दंट कुछ कम करके आजीवन कारावास में बदल रहा हूँ जब तक ये जिन्दा रहेंगी, कारावास में रहेंगी इस कारावास में इन्हें एक समय का भोजन मिलेगा परन्तु कारावास के बाहर ये एक पल के लिए भी निकल नहीं पाएंगी यही इनका दंट होगा इसके बाद राजा और रानी राजलक्षमी ने सभी ग्रामेनों को अपनी तरफ से कई उपहार दिये और सभी मंत्रियों और दास दासियों के साथ राजधानी लोटाए आते समय द्रिश्य बदल चुका था राजा के साथ रत में रानी राजलक्षमी थी उनके साथ ही बच्चे घोडे पर सवार थे और छे रानियां बंदी की अवस्था में सैनिकों के बीच चलती हुई पैदल राजमहल की ओर जा रही थी राजमहल पहुँचने पर उन्हें कारावास में डाल दिया गया राजा राणी राजलक्षमी के साथ सुखपूरवक साथ बच्चों और राजी की जनता का पालन करते हुए अपना जीवन बिताने लगे रानी राजलक्ष्मी के दिन जैसे फिर भगवान की कृपा से वैसे ही राज्ये के सभी लोगों के जीवन में भी खुशियां आ गई भगवान अच्छों के साथ हमेशा अच्छा करते हैं बुरे काम का परिनाम बुरा ही होता है दोस्तों हमारी यह कहानी यही पर समाप्त होती है आशा करते हैं आपको हमारी यह कहानी पसंद आई होगी आपको हमारी यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं आपको हमारी यह कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद